हेलो मेरे प्यारे बच्चों स्वागत है आप कांचिनर विदाफीट हेलो पैलो जी में तो आज हम बात करने वाले हैं कलर प्लाइटनेस मेंडेलियन डिस ओडर की तो लेक्चर स्टार्ट होने से पहले बस आपको क्या करना है आपको चैनल को सस्क्राइब करना है ठीक है और आपके दोस्तों के साथ इस वीडियो को शिएर करना है और जाल स्याधर सुस्क्राइब करना है चैनल को तो चली अब आगे भरते हैं बात करते हैं एक और डिस ओडर की जिसको Mendelian disorder की category में रखा गया है, यह disorder है color blindness, यानि कि color का मतलब होता है, रंग और blindness का मतलब दिखना नहीं किसी चीज का तो यहां पर इसका सीधा ताक पर रहे है, कोई color किसी color का ना दिखना, यह disorder है, तो अगर हम इसको बात करें, तो basically इसमें होता क्या है, कि कोई भी individual है, ज इसको अन具 प्रॉब्लम आजाती है, कि उसको रेड और ग्रीन रंग ने कि लाल और हरा रंग जो होता है, वो इजिली उसको पहचान नहीं पाता है, क्या कर सीतकों करुआ है, लाल और हरे रंग को आसाली से पहचान नहीं पाता है या फिर उनके बीचे भेद नहीं कर पाता है ठीक है यह एक बात हुई परन्तु यदि हम बात करते हैं कि कलर प्लाइमेस का कारण क्या है तो सबसे इंपॉर्टन बात कि यह एक recessive sex linked disease है ठीक है यह क्या है recessive sex linked disease है जो की होती है X chromosome पर present gene के कारण ठीक है तो यहां पर हम ने क्या बात कि के color primedness refers to a disorder because of recessive sex-linked trait in which the individual has a reduced ability to distinguish colors like red and green. Due to that reason, it is also known as red-green blindness. So, color blindness हुई हम red-green blindness कहते हैं. अब बात करते हैं कि यह होता कहते हैं, तो sex-linked disease है यह है पता है, लेकिन कौन सा X-Chromosome-linked disorder भी हम इसको कहते हैं. ठीक है, अब बात करते हैं कि यह होता कैसे है, तो देखो, this defect due to mutation in certain genes present in X-Chromosomes, ठीक है, यानि कि mutation हो जाना उन जीन में जो कि present होता है X-Chromosome में और यह जो gene है, ठीक है, इसमें क्या हो जाता है, mutation हो जाता है, that means कि इन एक्टिफ फॉर्म में आ जाता है, या enable होता है एक specific protein को express करने के लिए, protein को express करने के लिए, चोकि help करती है, कि हम color को identify कर सकें, ठीक है, तो simply से वह बात, यह बात है, कि X-Chromosome पर कुछ gene present होते हैं, जो vision बनने में या color को identify करने में help करती हैं, तो उनमें अगर mutation हो जाता है, तो वो express नहीं हो पाते हैं, जिस कारण से color blindness disease होती है, ठीक है, यहाँ तक समझ में आया, अब आगे बढ़ते हैं, it is an example of X-Chromosome linked Mendelian Disorder, ठीक है, यह क्या है, यह याद रखना कि यह example है, Mendelian Disorder का, which is linked with X-Chromosome, okay, it is mostly affects male, because male have only one X-Chromosome, यह बात हमेशा ध्यान रखना कि चाहिए वो हीमोफीलिया हो, या फिर वो color blindness हो, यानि कि जितने भी disorders हैं, जो कि linked हैं X-Chromosome से, वो ज्यादा तर male में ही affected होते हैं, यानि कि male में ही उसका phenotype हमें देखने को मिलता है, क्योंकि male के पास सिर्फ एक X-Chromosome होता है, जबकि female के पास दो X-Chromosome होती हैं, तो मालो एक X-Chromosome है, उस पर defective gene है और एक पर normal gene है, यह वाला gene एक्सप्रेस होगा और vision clear होगा, same as hemophilia में होता था, तो अब इस condition को हम की condition जो है क्योंकि एक Mendelian disorder है, एक genetic disorder है, यह किस तरीके से माता पिता से उनकी संतानों में जाता है, उसको हम discuss करते हैं, यहां पर हमने तीन condition ली हैं, पहली condition जो है वो यह है कि color blind women है और उसका जो husband है वो normal है, दूसरा condition है color blind men है और उसकी जो wife है वो normal है, तीसरी condition है career women है और उसका husband normal है, तो यहां पर हम इन conditions को discuss करेंगे कि अगर ऐसे couple की शादी होती है, तो उनसे संताने उत्पन होंगी वो color blind होंगी या नहीं होंगी या कितनी प्रतिशत होंगी, तो सबसे पहले बात करते हैं color blind women marry with a normal man, ठीक है, तो यहां पर ले लेते है red color, तो color blind women है यह, ठीक है, यहां पर देखो, जो chromosome है वो क्या रहे हैंगे X, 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 क्योंकि color blind है यानि कि दोनों ही जो X chromosome है उसमें mutant gene होगा, man जो है वो normal है, इसका husband जो है वो normal है तो यहां पर यह condition होगी, उसके X chromosome पर कोई भी mutant gene नहीं है, क्योंकि यह color blind है तो भईया single type के ही gametes produce करेंगी है, ठीके तो जो gametes की यदि हम यहां पर बात करते हैं, तो यहां पर जो gametes produce होगे, वो single type पर यह gametes होगा, और यहां पर मेंस में हमेशा दो प्रकार के gametes produce होते हैं, एक X और एक Y, तो अगर हम इनके बीच में cross कराते हैं, तो X mutant और X normal ठीके और यह इसके साथ अगर करेगा, X mutant और Y normal तो यहां पर देखो क्या हो रहा है बच्चों, कि यह जो चाइल्ड है यह female child है ठीक है female child है यह male child है ठीक है तो यह कैसा है, यह carrier है she is carrier ठीक है यह carrier है इसका मतलब क्या है कि इसके पास जीन तो है यानिकि लेकिन फीनो टिपिकली यह color blind नहीं है और जो male child है वो कैसा होगा, वो होगा color blind ठीक है वो कैसा होगा male child होगा color blind अगर ऐसी कपल के बीच में शादी होती है ठीक है अब आगे बढ़ते हैं दूसरी condition देखते हैं तो जो हमारे पास दूसरी condition है वो कुछ इस प्रकार है कि जो male है यानिकि जो father है बच्चों का वो color blind है जबकि जो female है mother जो है वो normal है तो इस condition को देखते हैं color blind है x with mutant gene और xy यहाँ पर दोनों ही जो x chromosome है वो normal है तो यहाँ पर जो gamete बनेंगे males में तो males में तो दो ही प्रकार के gamete बनेंगे हर condition में ठीक है तो यहाँ पर एक gamete ऐसा एक gamete ऐसा यहाँ पर क्योंकि दोनों ही normal है तो single type के gamete तो देखिए अगर इन दोनों के बीच में fusion होगा तो जो off spring होगा वो female होगा ऑफ spring female होगा परन्तु carrier ठीक है और यदि इन दोनों के बीच में cross होता है या fusion होता है तो होगा male child पर एक ऐसा है यह normal है male child जो है वो कैसा है normal है ठीक है तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो फिनो टिपिकली दोनों में से कोई भी color blind नहीं है ना बेटी color blind है ना बेटा color blind है हां बेटी carrier जरूर है लेकिन वो color blind नहीं है और बेटा तो color blind है ही नहीं ठीक है अब बात करते हैं तीसरी condition की जो यहाँ पर हमने ली थी तीसरी condition क्या है बच्चों यहाँ पर पढ़के बताओ carrier women and a normal and a normal man ठीक है carrier women जो है उसका जो जीनो टाइप होगा वो क्या होगा x chromosome with mutant gene and normal x chromosome x y ठीक है gamete दो प्रकार के gamete बनेंगे female में एक gamete के पास होगा x chromosome with mutant gene और एक normal ठीक है यहाँ पर भी देखो में तो हमेशा ही दो प्रकार के बनते हैं कलर थोड़ा सा बदल लेते हैं यहाँ ठीक है तो यहाँ पर अगर यह वाला gamete इसके साथ fuse होता है देखो एक कलर मज़ेदारी नहीं है इसमें यह वाला gamete यदि इसके साथ fuse होता है तो जो off spring होगा वो कैसा होगा female ठीक है female child पर यह कैसी है यह carrier ठीक है यदि यह वाला gamete इस वाले gamete के साथ fuse होगा तो off spring होगा male child परंतु यह color blind है अब यह color blind क्यों है क्योंकि males में केवल एक ही x chromosome होता है ठीक है इस कारण से color blind रहेगा यदि यह वाला gamete इसके साथ fuse होता है यह gamete यदि इसके साथ fuse होता है तो off spring होगा female child परंतु normal ठीक है और यदि यह इसके साथ करेगा तो off spring होगा male child और यह कैसा होगा normal तो बच्चों यह जो conditions हमने डिसकस की है तो इससे हमें क्या पता चलता है कि यह जो disorder है यह male में जादा क्यों हमें देखने को मिलता है यह male में जादा क्यों अफेक्टिड होता है क्योंकि male के पास सिर्फ एक x chromosome होता है जबकि female के पास 2x chromosome ह किसी एक chromosome में mutant gene है तो अभी उनके अंदर वो लक्षन हमें नहीं देखने को मिलता है जबकि male में देखने को मिलता है because male carries only one x chromosome तो यह बात आपको ध्यान रखने है तो बच्चों यह ता हमारा आज का लेक्चर तो जो था color blindness पे मिलते हैं आप से अगले lecture में तब तक के लिए बाइ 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 बस जाने से पहले चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा